नमस्ते फ्रेंड्स शोमास लाइफस्टाइल एंड व्लॉग्स में स्वागत है आप सभी का आज मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ मीशो होम एंड किचन प्रोड़क्स हॉल वीडियो शुरुवात कर रही हूँ एक किंग साइज बैट शीट से ये है राजिस्थानी जैपुडी प्रिंटेज डबल बैट शीट कॉटन का है ये प्राइज है इसका जश्ट 394 रूपिज क्वालिटी की बात करें तो प्राइज के हिसाब से इस से बहतर क्या ही मिल सकता है मुझे इसका कलर कंबिनेशन काफी पसंद आया और बैट पे स्प्रेट करने के बाद तो ये बहुत ही खुबसूरत दिख रहा था ये कुशन का ओवर भी मैंने मीशो से ही लिया था नेक्स्ट प्रोड़क्ट है ये सारी कोवर स्टोरेज बैग पीमियम क्वालिटी का है सेट अफ ठी का है और कलर अप्शन बहुत सारे थे उनमें से मैंने यही कलर चूस किया था और इसके लिए मुझे पे करना पड़ा जस्ट 260 रूपीज और जब मैंने इसे और किया था तब मैंने सोचा था कि कुछ भी मतलब कोई भी क्लोज रख लूंगी इसमें लेकिन इसे देखने के बाद मैंने अभी डिसाइड कर लिया है कि इसमें मैं सारी ही रखने वाली हू एक में मैं रखने वाली हूँ पूजा मंदिर जाने के लिए जो सारी मैं यूज करती हूँ रैड और वाइट कॉम्बिनेशन में वो सारे और एक मैं हैंड लूम के सारी रखूंगी और एक में असाम के जो ट्रेडिशनल सारी यानि कि मैंखला चादर रखने वाली हूँ औ एक के उपर एक रख सकते हैं, काफी सारा स्पेस भी बच जाता है, देखने में भी अच्छा लगता है नेक्स्ट प्रोड़क्ट है, यह गैस लाइटर रिफिल कैन 100 ml का है, और इसके लिए मुझे पे करना पड़ा 181 रुपीज प्राइज उपर नीचे होता रहता है तो मैंने अपने पुराने वीडियो में आपके साथ शेयर किया हुआ है, कि मैंने मीशो से दो गैस लाइटर ये दो गैस लाइटर लिया था 120 रुपीज में मुझे ओफर में मिल गया था तो इस लाइटर में एक ही प्रॉब्लम है यह कि इसका जो गैस खतम हो जाने के बाद यह useless हो जाता है तो अभी मुझे इस प्रॉब्लम का solution भी मिल गया है यह गैस लाइटर रिफिल कैन तो इस लाइटर में पीछे के तरफ एक होल है और यह जो रिफिल कैन है इसमें एक pipe दिया गया है उस pipe को होल के अंदर डाल के push करना होता है तो लाइटर में gas refill हो जाता है तो फिर हम इसे पहले जैसे यूज़ कर सकते है और इस लाइटर में कुछ अच्छे quality भी है जैसे कि इसमें एक lock button दिया गया है और फिर इसके जो fire है उसको हम कम ज्यादा भी कर सकते है तो यह लाइटर मैंने फेका नहीं था रग दिया था तो आज काम में आ गया है नेक्स्ट प्रड़क्ट है यह समिस ट्रेडिशनल वैर यानि की मैखला चादर तो जो लोग मैखला चादर के बारे में जानते हैं जो ओरिजिनल मैखला चादर होते हैं वो काफी प्राइजी होता है मैंने यह बहुत ही कम प्राइज 1,013 रुपिज में लिया है तो इतने कम प्राइज में ओरिजिनल के बारे में तो सोच भी नहीं सकते लेकिन यह भी काफी अच्छा है क्वालेटी मुझे पसंद आया इतने कम प्राइज में मैखला चादर के साथ ब्लाउस पिस भी मिल गया और मैंने तो बना भी लिया है पूरा तयार है मैखला चादर अब बस पहनने की देर है इतने की देर है ऊपार चांफ़rahज काँ बदार है बारा चादर है कि आखा है आपथ पूरा कर लोग़व फच्साय। थ्ल्हभवाद का स्ब्राइवी वग्द़ वग कम रबसे पूरा कर शफ़ब्स नेक्स्ट जो प्रोडक्ट है वो मैंने लिया है किचन सिंक में यूज़ करने के लिए ये प्लास्टिक डिस्पंसर फोर डिश्वशर लिक्वीड तो इसे यूज़ करने से पहले मेरा जो किचन सिंक है वो काफी मैसी रहता था और अभी इसे लाने के बाद मेरा किचन सिंक ब बादर भी मिला है और साथ में इसका प्राइज जस्ट 156 रुपीज है मुझे ये काफी पसंद आया और इसमें जो डिश्वर्शर लिक्वेड है वो वेस्ट भी नहीं होता यूज करना भी बहुत ही आसान है आज के वीडियो का लास्ट प्रोड़क्ट फोर लेयर स्लीम स्टोरेज और्गनाइजर रैक विद विल्स फॉर किचेन बैडरूम बाथरूम लेकिन मैंने इसे किचेन में यूज करने के लिए ही लिया है ये इस तरह से पार्ट पार्ट में आता है और इसे एसम्बल करना होत है एसम्बल करना काफी इजी था मैंने खुद एसम्बल किया है इसे और काफी बड़े साइस का है तो इसे हम टू लेयर में भी यूज कर सकते है दो पार्ट में और इसके लिए मुझे पे करना पड़ा जस्ट 592 रूपीज तो जब मैं इसे अपने कीचेन में यूज करूं उमीद करती हूँ कि ये वीडियो आपको पसंद जरूर आया होगा अगर पसंद आता है तो लाइक, कॉमेंट और शेयर जरूर कीजिएगा फैमिली और फ्रेंस के साथ मेरे चैनल पे नए हो तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा और साइब में जो बेल बटन है उसको भी प् झाल